Hello everyone, myself Vinay Singh. आज बच्चों ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का हम एक बेहतरीन टॉपिक लेकर के आए हैं जिसका नाम है एल्डिहाइड कीटोन। तो आज हम एल्डिहाइड कीटोन को वन शॉट में सीखेंगे, ओके? क्योंकि ये बोर्ड का एग्जाम 2024 का आने वाला है, तो मैं एक एक करके वन शॉट का वीडियो डालता जाऊंगा। इससे पहले कि हमारे कन्वर्जन का भी एक सीरीज चल रहा है, तो इससे पहले कि आप कन्वर्जन को भी देखते रहें, और मैं आपको एक और चैप्टर इसमें वन शॉट ऐड कर देता हूँ। इससे पहले कि हमारे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में haloalkanes and alcohol phenol ether का भी वन शॉट आ चुका है। यदि अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो ऑर्गेनिक का प्लेलिस्ट में जाके देखेंगे तो सारे आपको लेक्चर मिल जाएंगे। तो without waste your time let's I start organic chemistry aldehyde ketone one shot revision. बच्चे देखो एल्डिहाइड कीटोन को हम कैसे वन शॉट में सीखेंगे इसको विद इन थर्टी मिनट्स में इसको, ओके? बेटा सिंपली एल्डिहाइड कीटोन हमारे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्पेशली नौ मार्क्स को वेटेज लेके चलता है। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम स्पेशली एल्डिहाइड कीटोन का रिवीजन करेंगे और आने वाला जो कार्बोक्सिलिक एसिड है हम उसको सेपरेट आउट कर देंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। तो इसमें हम सबसे पहले प्रिपरेशन को डिस्कस करेंगे। आईयूपीएसी वगैरह जैसे जैसे मैं आता जाएगा, कॉमन आता जाएगा, उसमें मैं मेंशन करता चला जाऊंगा। बेटा सबसे पहले हम लोग सीखेंगे preparation of aldehyde and ketone का। तो सबसे पहले हमारे पास देखो क्या है ना कि मैंने हेडिंग यहाँ पर मेंशन किया है ग्रिग्नार्ड रीजेंट के साथ है, ओके। बच्चों ग्रिग्नार्ड रीजेंट में स्पेशली क्या होता है, अगर मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बताऊं तो हाइड्रोजन साइनाइड के साथ और जब दूसरा साइनाइड लोगे तो इनके साथ देखो हमारे पास एल्डिहाइड बनेगा और कीटोन बनेगा। थोड़ा मैकेनिज्म को भी मैं फील दिला देता हूं ताकि आपको आसानी हो रिएक्शन को याद करने के लिए। तो देखो मैंने एस सी एन रखा है, इसका नाम है हाइड्रोजन साइनाइड। क्या नाम बेटा है? Hydrogen cyanide. जब ग्रिग्नार्ड रीजेंट की रिएक्शन कराते हैं तो ग्रिग्नार्ड पे आर माइनस होता है और एम जी एक्स प्लस होता है। तो अब देखो इसमें एक बॉन्ड का क्लीवेज होगा, यानी ट्रिपल बॉन्ड में एक बॉन्ड को तोड़ोगे बेटा स्पेशली क्या होगा, आर पे माइनस आएगा, आर किस पे अटैक करेगा, कार्बन पे, क्योंकि कार्बन जो होता है लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, नाइट्रोजन जो होता है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। तो आर किस पे अटैक कर लेगा, कार्बन पे। तो देखो मैंने कुछ ऐसे मैकेनिज्म दिया है, एच है, सी है, double bond N, M G X है, एन पर क्या आएगा, एम जी एक्स अटैक कर लेगा, ओके। अब देखो ग्रिग्नार्ड में बेटा क्या होता है कि पहला स्टेप पानी होता है, मतलब पहला स्टेप आर एम जी एक्स हो गया, फॉलोड बाय हाइड्रोलाइसिस होता है, ओके। तो अब इसमें देखो क्या करोगे, H प्लस है, ओ एच माइनस है, तो एम जी एक्स वाला जो पोर्शन होता है ना, यहाँ पर ओ एच आएगा, क्योंकि एम जी पर मेटल है तो प्लस चार्ज होगा, तो पानी से क्या उठा लेगा, ओ एच उठा लेगा। तो देखो यहाँ पर कुछ ऐसे आ गया, एच सी आर और एन पे क्या आ जाएगा, एन एच आएगा। अब पानी का फिर दूसरा स्टेप यूज करोगे, यानी ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में, यानी जब दो बार पानी हम इसमें यूज करते हैं बच्चे, एक पानी से एम जी एक्स निकल जाएगा ग्रिग्नार्ड वाले स्टेप में, दूसरे वाले पानी से क्या करोगे, पानी को ऐसे लिखो, ओ एच है, एच है, तो यहां से बेटा क्या निकल जाएगा, देखो अमोनिया निकल जाएगा। देखो मैंने ये कुछ ऐसे निकाला है अमोनिया। अब देखो यहां पर सी के साथ ओ चिपक जाएगा विथ डबल बॉन्ड, तो आर सी एच ओ बन गया, दिस इज द एल्डिहाइड।
तो इससे बेटा क्या कंक्लूजन निकला कि जब यदि आप फॉर्मल्डिहाइड लेते हो, फॉर्मल्डिहाइड बेटा, जब आप हाइड्रोजन साइनाइड लेते हो, that is hydrogen cyanide, IUPAC name होता है मिथेन नाइट्राइल, तो इससे बच्चे क्या बनेगा, एल्डिहाइड बनेगा। क्या बनेगा जी, एल्डिहाइड बनेगा। अब देखो H की जगह बेटा सिंपली क्या ना सी एच थ्री यहाँ लगा दोगे। अब सी एच थ्री लगा दोगे तो यहाँ पर H की जगह पर क्या आ जाएगा, सी एच थ्री आ जाएगा। अब कीटोन क्या हो जाता है, यानी कार्बोनिल जो उसका होता है मिड में आ जाए, तो ऐसे को कीटोन रिप्रेजेंट किया जाता है। अब देखो सी एच थ्री यहाँ ला देने से सब कुछ मैकेनिज्म वैसे ही होगा। डायरेक्ट देखो मैंने इसको कीटोन बना दिया है, क्योंकि जहां पर आपका H दिख रहा है यहाँ पर अब क्या आ जाएगा बेटा, सिंपली सी एच थ्री आ जाएगा। मेरी बात समझ गए? तो मैकेनिज्म ऊपर दिया गया है, वैसे आप प्रोसीड कर लीजिएगा, क्योंकि मेरा ये वन शॉट का मतलब है, ज्यादा इसको डिटेल हमें समझाना नहीं है, ताकि कम टाइम में इफेक्टिव कंटेंट आपको मिल सके। बेटा देखो अगला नेम रिएक्शन है कुचरो रिएक्शन है। तो एनसीईआरटी के हिसाब से चलोगे तो कुचरो मेंशन नहीं किया है, लेकिन जब आप हेडिंग देखोगे उसमें एनसीईआरटी के हिसाब से बेटा हेडिंग आपको कुछ ऐसे मिलता है, हाइड्रेशन ऑफ एल्काइन मिलता है, हाइड्रेशन ऑफ एल्काइन यानी ट्रिपल बॉन्ड पर पानी की वर्षा कराना है। अब देखो पानी डायरेक्ट नहीं मिलता है, हमें सॉल्ट देता है। मर्क्यूरस सल्फेट का हमें बच्चा क्या देता है, सॉल्ट देता है। मर्क्यूरस सल्फेट यानी एच जी एस ओ फोर, इसके सॉल्ट के साथ यानी dilute H two S O four देता है। तो पेपर में दो तरह से दे सकता है, H G S O four dilute H two S O four या फिर dilute H two S O four मतलब एच प्लस हो गया बच्चे। अब देखो यहाँ पर एच प्लस भी कर सकते हो, ओके। अब देखो इसमें ये आपके पास एल्काइन है, तो जब इस पर एक बॉन्ड तोड़ोगे, देखो डायरेक्टली क्या ना, ये देखो आपके पास रीजन जो होता है ना पानी का सप्लायर होता है, तो यानी मैंने हेडिंग में लिखा है हाइड्रेशन ऑफ एल्काइन, यानी ट्रिपल बॉन्ड पे पानी की वर्षा कराना है। तो इसमें किसी एक बॉन्ड को तोड़ोगे, H किसी को दे दोगे, OH किसी दूसरे को दे दोगे। तो देखो इसमें मैंने सपोज H दे दिया, इसको मैंने OH दे दिया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, C H two double bond O H हो जाएगा। बेटा सी डबल बॉन्ड और OH को बोलते हैं इनॉल बोलते हैं। डबल बॉन्ड को इन बोलोगे, अल्कोहल को ऑल बोलोगे, तो क्या इसको बोलोगे, इनॉल बोलोगे। अब देखो इनॉल जहां दिख जाएगा ना तो इसमें टॉटोमराइजेशन का एक कॉन्सेप्ट आता है। क्या आता है जी, टॉटोमराइजेशन का एक कॉन्सेप्ट आता है। तो टॉटोमराइजेशन बच्चे इसमें ये कहता है कि देखो इसको मान लो सपोज वन, इसको मान लो टू, इसको मान लो तीन, इसमें वन थ्री माइग्रेशन होता है। मैं यहां लिख देता हूं one three shift, one three shift होता है, यानी हाइड्रोजन जाएगा पहले कार्बन पे और पहले कार्बन का डबल बॉन्ड आएगा तीसरे वाले पे। मेरी बात समझ गए? इसलिए इसको बोलते हैं वन थ्री शिफ्ट और इसका पूरा नाम है टॉटोमराइजेशन, जो कि क्लास इलेवन से ये टॉपिक लिया जाता है। तो फिलहाल मेरे को वन शॉट में ज्यादा डिटेल नहीं जाना बच्चे। तो स्पेशली यहाँ पर क्या हो जाएगा, H चला गया एक के पास और एक का डबल बॉन्ड आ गया ऑक्सीजन के पास। देखो ये C H three C H O बन गया, this is the ethanal.
मैं इसका आईयूपीएसी भी लिखते चल रहा हूं ताकि आपका आईयूपीएसी भी तैयार हो जाएगा। This is the ethanal, या फिर कॉमन में क्या बोलोगे इसको, एसिटल्डिहाइड बोलोगे। डन हो गया। अगला बच्चे देखो आपके पास क्या है ना, ये तो मैंने लिया था इथाइन लिया था, अब आपके पास क्या आ गया, प्रोपाइन आ गया। तीन कार्बन को क्या बोलते हैं, प्रोपाइन बोलते हैं। अब इसका देखो मैंने ऐसे लिखा है, H G S O four हो गया, एच प्लस हो गया, यानी mercurous sulphate in the presence of H plus. तो इनडायरेक्टली ये क्या देता है, पानी देता है। अब देखो यहां पर सिंपली बच्चे कैसे जोड़ोगे, मार्कोनी के हिसाब से फॉलो करोगे। जब अनसिमेट्रिकल आ जाए तो मार्कोनी को फॉलो किया जाएगा। देखो यहां बेटा सिंपली क्या हो जाएगा, यहां पर देखो कार्बन लेस है तो बेटा यहां पर क्या आएगा, OH आएगा। कार्बन यदि लेस है तो मार्कोनी को सिंपली फॉलो करोगे, तो OH कहां अटैक करेगा, लेस वाले कार्बन पे। तो सिंपली बेटा देखो यहाँ पर OH आ गया और यहाँ पर डबल बॉन्ड CH2 आ गया। अब देखो फिर वही तरीका, इसको मान लो सपोज देखो इनॉल आ गया, पहले इनॉल को पहचान गए। जब इनॉल आ जाएगा तो वो वाले जो प्रोडक्ट होते हैं, इनॉल जो कंटेंट होता है ये लेस स्टेबल होता है। फिर इसका प्रोसेस क्या होता है, टॉटोमराइजेशन। तो टॉटोमराइजेशन से जो कीटोन बनता है ना, इनॉल से ज्यादा स्टेबल होता है। इसलिए कैसे पहचानोगे कि कौन सा प्रोडक्ट स्टेबल है, तो जब इनॉल आ जाएगा तो उस प्रोसेस में क्या है ना कि इक्विलिब्रियम होता रहता है, मतलब इंटर कन्वर्टेबल होता रहता है। तो वाया एक्सपेरिमेंटली जो होता है ना, कीटोन जो होता है, कीटोन का जो कंटेंट होता है वो ज्यादा पाया जाता है, इसी बिहाफ पर इनॉल जो होता है लेस स्टेबल होता है। तो कैसे पहचानोगे, डबल बॉन्ड आ जाए, एक दो तीन पैटर्न, यानी वन थ्री पैटर्न पहचानो, तो वन हो गया, टू हो गया, तीन हो गया। तो तीसरे वाले का हाइड्रोजन एक पर और एक वाले का डबल बॉन्ड तीसरे वाले पे। तो देखो ये कुछ ऐसे बन गया, दिस इज द कीटोन। और बेटा इसका नाम है एसीटोन नाम है, एसीटोन इसका कॉमन नेम है, प्रोपेनॉन इसका आईयूपैक नेम है। यहां तक आपको दो रिएक्शन क्लियर हो गया, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हो गया, कुचरो रिएक्शन हो गया। अगला बच्चे देखो मेथड ऑफ प्रिपरेशन में आता है ओजोनोलिसिस आता है। तो मेरे अपने एक्सपीरियंस से ओजोनोलिसिस CLASS-12th का, क्लास इलेवेंथ का सबसे इजीएस्ट रिएक्शन में से मैंने एक बना दिया। देखो कैसे, तो सिंपली ये अनसैचुरेशन पे होता है। <coughs> किस पे होगा, अनसैचुरेशन पे। तो देखो यहाँ सी एच थ्री है, सी एच है, डबल बॉन्ड सी एच टू है, यानी इसमें फंडा देखो बेटा ये है, देखो इससे पहले एक रिएक्शन मैंने ऊपर लिखा है। तो सिंपली क्या तरीका है, डबल बॉन्ड को तोड़ो, ओ को जोड़ो, डबल बॉन्ड को तोड़ो, ओ को जोड़ो। अब देखो स्पेशली देखो डबल बॉन्ड को तोड़ा, एक ऑक्सी-, एक ऑक्सीजन इस वाले को दिया, एक ऑक्सीजन इस वाले कार्बन को दिया। इसमें रीजन क्या होता है, ओ थ्री और जिंक जो होता है रिडक्टिव एलिमिनेशन होता है। एक जिंक के साथ ऑक्सीजन निकाल लेगा तो ZnO निकल जाएगा। तो डबल बॉन्ड को तोड़ दिए, ओ को जोड़ दिए, तो C H two O, C H two O बन गया। बेटा सी एच टू ओ देखो क्या जो दिख रहा है, ये एस सी एच ओ दिख रहा है। सी एच टू ओ जो है ना ये कंडेंस फॉर्म में दिया गया था, तो C H two O nothing but this is the formaldehyde. बेटा ये क्या है, फॉर्मल्डिहाइड है, एस सी एच ओ है। अगला एग्जांपल देखो, मैंने प्रोपीन ले लिया है। अब प्रोपीन में क्या करोगे, देखो डबल बॉन्ड को तोड़ोगे, एक ऑक्सीजन इसको दे दोगे, एक ऑक्सीजन इसको दे दोगे। अब क्या होगा, देखो यहाँ पर C H three C H O आ गया, तो देखो क्या बना, C H three C H O बन गया और सी एच टू ओ बन गया। एक एसिटल्डिहाइड बनेगा और एक फॉर्मल्डिहाइड बनेगा। अगला बच्चा देखो रिएक्शन सिंपली यहाँ पर एक मैंने ऊपर सी एच थ्री लटका दिया है।
तो इसमें देखो कैसे करोगे बेटा, इसमें देखो प्रोसीड करोगे वही तरीका, डबल बॉन्ड को तोड़ो, एक ओ इसको दे दोगे, एक ओ इसको दे दोगे, तो एक कीटोन बन जाएगा और एक फॉर्मल्डिहाइड बन जाएगा। तो ओजोनोलिसिस का सिंपल फंडा है, डबल बॉन्ड को तोड़ो, ओ को जोड़ो, डबल बॉन्ड को तोड़ो, ओ को जोड़ो, सिंपल फंडा है। अगला बच्चे देखो, अब आगे के जो रिएक्शन है मैं आपको कैसे लर्न कराऊंगा, ये सब नए रिएक्शन देखो। तो पांच साइंटिस्ट हैं, इन पांचों का उस टाइम पे कुछ काम धाम नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ क्या बना रहे थे बच्चे, एल्डिहाइड बना रहे थे। ये सब क्या बना रहे थे, एल्डिहाइड बना रहे थे। तो सबके नाम पहले अच्छे से रट लो। रोजरमंड रिएक्शन हो गया, दूसरा स्टीफन रिएक्शन हो गया, तीसरा बेटा नेम रिएक्शन नहीं है, एक रीजेंट है, बट मैंने इसको रीजेंट में, आ, नेम रिएक्शन में ऐड कर दिया है ताकि इसको याद करने में इजी रहेगा। तो Rosenmund reaction, Stephen reaction, D Balch हो गया, फिर इसके बाद गाटरमैन कोच रिएक्शन है एंड इटार्ड रिएक्शन है। पांचों मिलकर के क्या बना रहे थे, सिर्फ एल्डिहाइड बना रहे थे। तो ऊपर के जो तीन हो गए रिएक्शन, ये एलिफैटिक एज वेल एज एरोमेटिक दोनों ही बनाते हैं, और ऊपर के दो रिएक्शन जो हैं that is Gattermann Koch and Etard reaction, ये एरोमेटिक एल्डिहाइड बनाते हैं। देखो पांचों अच्छे से लर्न हो गए, तो बस मेरा काम क्या है इसमें आपको रीजेंट को लर्न कराना है। अब देखो कैसे करोगे इसको बच्चे, तो देखो रोजनमंड रिएक्शन में मैंने क्या लिखा है, ओनली फॉर एल्डिहाइड, यानी ये पांचों रिएक्शन स्पेशली क्या होते हैं, एल्डिहाइड बना सकते हो। अब यहां तक बच्चे क्लियर हो गया। आगे देखो जरा इसमें रीजेंट क्या यूज कर सकते हैं। <clears throat> देखो तो बेटा इसमें C S three C O C L है, ताकि इन सबका नाम भी लिखते जाना। C S three C O C L के बच्चे नाम है एसिटाइल क्लोराइड, I P S लिखोगे तो एथेनॉइल क्लोराइड होता है। जो इसमें रीजेंट यूज करते हैं S two P D B S O four S C L होता है, यानी इसमें S C L as a by product निकल जाता है। ठीक है, तो मेन रीजेंट क्या हो गया, S two P D B S O four, और इसमें क्यूनोलिन जो होता है एज अ हम लोग इसमें पॉइजनस कैटलिस्ट यूज करते हैं। और बेटा इस रीजेंट को देखो एक और इफेक्टिव नाम आता है जिसका नाम आता है Lindlar catalyst, that is the Lindlar catalyst. ये भी आप अलग से इसको नोट कर सकते हैं। देखो रिएक्शन कैसे करोगे, H के साथ Cl निकल जाएगा बच्चे, H के साथ क्या निकल गया, Cl निकल गया, HCl निकल गया, H यहां चिपका दोगे, देखो एल्डिहाइड बन गया, क्या बन गया, एल्डिहाइड बन गया। अगला देखो रिंग के साथ है बेटा, इसका नाम आएगा बेंजोइल क्लोराइड। तो जैसे जैसे मैं बोल रहा हूं नाम लिखते जाना है। रिंग वाले के साथ क्या नाम बेटा, बेंजोइल क्लोराइड नाम है। तो H two P D B S O four है, तो ये क्या बन जाएगा, रिंग के साथ बेंजल्डिहाइड बन जाएगा बच्चे, क्या बन जाएगा, बेंजल्डिहाइड बन जाएगा। अगला देखो नेम रिएक्शन में मेरे पास है स्टीफन रिडक्शन है। अगला बच्चे क्या है, स्टीफन रिडक्शन है। डन। अब देखो स्टीफन रिडक्शन में सिंपली साइनाइड के साथ होता है। <coughs> किसके साथ होता है, साइनाइड, साइनाइड के साथ। तो मैंने ले लिया सी एच थ्री ले लिया, सी एन ले लिया, S N C L two है रीजेंट इसमें, क्या बच्चे S N C L two है। S N C L two specially क्या करेगा, ये भी एक रिडक्शन का काम करता है। क्या करता है, रिडक्शन का टाइप होता है। तो ये हाइड्रोजन का सप्लायर होता है। तो एक बॉन्ड तोड़ोगे, एक कार्बन को दोगे H और एक दोगे नाइट्रोजन को दोगे। तो देखो सी एच थ्री आ गया, सी एच आ गया, एन एच आ गया। दूसरा स्टेप क्या होता है, पानी की वर्षा होता है। तो पानी की वर्षा में क्या करोगे, पानी की वर्षा ऐसे बरसाओगे कि ओ एच ओ एच लिखो, ताकि इससे अमोनिया निकल जाए और ओ किसको दे दोगे, एच को दे दोगे, यानी कार्बन को दे दोगे। तो क्या बन जाएगा बच्चे, C H three C H O बन जाएगा। यहां तक क्लियर हो गया। दो नेम रिएक्शन, स्टीफन हो गया और आपके पास, अ, रोजनमंड रिएक्शन हो गया। अगला बच्चे देखो डीबाल एच है, तो डीबाल एच का जो फुल फॉर्म होता है डाई आइसोब्यूटाइल एल्युमिनियम हाइड्राइड होता है। रीजेंट आपको पेपर में कुछ ऐसे देता है, I B U twice A L H देता है। आई मतलब आइसो, बी मतलब ब्यूटाइल, दो का मतलब लग जाएगा तो डाई, एल का मतलब एल्युमिनियम, एच का मतलब हाइड्राइड। तो डाई आइसोब्यूटाइल एल्युमिनियम हाइड्राइड बच्चे हैं। ये देखो क्या करता है, ये साइनाइड को और एस्टर को, इसको रिजल्ट के तौर पे आप लिख लीजिए, साइनाइड को एस्टर को दोनों को कहां ले जाता है, एक ही कॉमन प्रोडक्ट है, दैट इज एल्डिहाइड है। तो ये साइनाइड को रिड्यूस करता है एज वेल एज एस्टर को रिड्यूस करता है। एस्टर बेटा क्या होता है, R C O O R, that is ester. Ester को और साइनाइड को कहां ले जाता है, एल्डिहाइड में ले जाता है, आर सी एच ओ में लेके ता-, चला जाता है। तो बेटा सिंपली क्लियर हो गया, डी बालेच हो गया, स्टीफन हो गया, रोजनमंड हो गया। अब देखो ऊपर के स्पेशली मेरे पास दो रिएक्शन है जो कि एरोमेटिक एल्डिहाइड के लिए अप्लीकेबल है। ओके, तो गाटरमैन कोच रिएक्शन बेटा है, कौन सा रिएक्शन है, गाटरमैन कोच रिएक्शन है। अब बच्चे देखो गाटरमैन कोच में क्या करते हैं, ये एरोमेटिक पे अप्लीकेबल होते हैं। डन। अब गाटरमैन कोच में बेंजीन के साथ सीओ एस सी एल लेते हैं, यानी सीओ का मतलब यहां पर कोबाल्ट मेटल नहीं है, दैट इज कार्बन मोनोऑक्साइड है। अब ये एच सी एल और सीओ जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो एच सी ओ बन जाते हैं, यानी सी एच ओ बन जाता है, और यहां से बेंजीन का एच और सी एल निकल जाता है, एच सी एल निकल जाता है। डायरेक्ट एच सी ओ यहां पे चिपका दोगे, that is C H O, that is benzaldehyde बन जाता है। मेनली मेरा पर्पज ये है कि आपको रीजेंट को फेमिलियर करा देना है और आपको अच्छे से फिंगर पे लर्न करा देना है। वीडियो को बार-बार पॉज करिएगा, रीजेंट को बार-बार देखिएगा, क्योंकि आपको इसमें मैकेनिज्म नहीं पूछता है, डायरेक्ट आपको रीजेंट दिया जाएगा। रिएक्शन जितना अच्छे से लर्न होगा उतना अच्छे से आप क्वेश्चन को निकाल ले जाओगे। ओके, आगे देखो बच्चे, इटार्ड रिएक्शन है। तो इटार्ड रिएक्शन एक बड़ा फेमस नेम रिएक्शन है, ये पेपर में फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन बनता रहता है। तो इटार्ड में स्पेशली देखो क्या ना, टॉलवीन के साथ होता है। किसके साथ होता है, toluene, that is methyl benzene होता है। रीजेंट क्या यूज करते हैं, C R O two C L two plus carbon disulphide है। आफ्टर हाइड्रोलाइसिस एसिडिक मीडियम में, जब एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो H three O plus use करते हैं। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, दैट इज बेंजल्डिहाइड बनेगा। इसी का देखो एक स्पेशल केस है, सी आर ओ थ्री है और एसिटिक एनहाइड्राइड है, और इसको भी आफ्टर हाइड्रोलाइसिस करोगे तो क्या बनेगा, बेंजल्डिहाइड बनेगा। तो टोटल पांच रिएक्शन तैयार हो गए। एक बार फिर से मेरे साथ आप क्या ना आग बंद करके अच्छे से याद कर ले। पहला रोजनमंड है, स्टीफन है, डी बालेच है, गाटरमैन कोच है एंड इटार्ड रिएक्शन है। ये पांचों क्या कर रहे थे, एल्डिहाइड बना रहे थे। अगला बच्चा देखो हमारे पास प्रिपरेशन ऑफ कीटोन को लेकर के है।
तो प्रिपरेशन ऑफ कीटोन में सिर्फ मेरे को C S three C O C L है और सी एस थ्री ट्वाइस है, सी डी है बच्चे, यानी मेरे को एसिटाइल क्लोराइड पर डाई अल्काइल, अब इसका नाम आएगा डाई मिथाइल कैडमियम आएगा, डाई मिथाइल कैडमियम आएगा। तो देखो कैडमियम जो होता है मेटल है, इस पर क्या चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। तो सी डी के साथ क्या निकल जाएगा, सी एल निकल जाएगा, तो दो सी एल निकलेगा। तो यहाँ पर बैलेंस करने के लिए मेरे को क्या लगाना पड़ेगा, दो लगाना पड़ेगा। अब देखो ये C S three C O हो गया और इस वाले का सी एस थ्री ट्वाइस हो गया, इसके साथ चिपका दोगे और यहाँ पर देखो बाहर क्या लगा दोगे, दो लगा दोगे ताकि रिएक्शन बैलेंस हो जाए। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब बच्चे देखो अगला बेंजीन के साथ है, तो बेंजीन में सी ओ सी एल है, सी एस थ्री ट्वाइस है, तो देखो यहाँ का C D C L two निकल जाएगा और ये तुम्हारा रिंग के साथ यहाँ सी एस थ्री चिपका दोगे, ये तुम्हारा यहाँ दो लगा दोगे ताकि रिएक्शन बैलेंस हो जाएगा। ताकि यहाँ भी ट्वाइस था, यहाँ भी ट्वाइस था, यहाँ बाहर लगा दोगे तो रिएक्शन बैलेंस हो जाएगा। अगला बच्चे देखो प्रिपरेशन आपका डन हो गया। प्रिपरेशन के बाद सिंपल इसमें प्रॉपर्टी पूछ लेता है। तो प्रॉपर्टी में देखो हमारे पास सिंपली बच्चे क्या होता है, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन, क्योंकि हमारे जो एल्डिहाइड और कीटोन्स होते हैं इसमें किस तरह का इंटरेक्शन होता है, this is the DP DP interaction, that is the dipole dipole interaction. क्योंकि इसमें बच्चे हमारे पास देखो ये सी एस थ्री है, ये सी ओ है, ये मान लो एच है, तो ये वाले जो कार्बन ऑक्सीजन है इसमें भी पोलैरिटी है, तो ऐसे वाले को डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन कहा जाता है, जिसमें hydrogen is directly attached with phone कहीं दिख जाए तो ऐसे वाले को बच्चे हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहते हैं। जैसे अल्कोहल देखो, H यदि O के साथ जुड़ जाए, H यदि N के साथ जुड़ जाए, तो ऐसे वाले में हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंटरेक्शन बोला जाएगा। और इसके अलावा कार्बन ऑक्सीजन है तो ऐसे वाले में डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन बोला जाता है। अगला बच्चे देखो, लोअर मेंबर्स के जो एल्डिहाइड और कीटोन्स होते हैं ये पानी में सॉल्युबल होते हैं। तो मैंने क्या लिखा है, lower members are soluble in water because they can form hydrogen bond. तो स्पेशली आपसे क्वेश्चन पूछेगा why aldehyde, lower member of aldehyde and ketone are soluble in water, तो आंसर बस लिखोगे they can form hydrogen bond with water, simple language है। अगला बच्चे देखो, अब इसमें हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, सीपी। सीपी बोले तो केमिकल प्रॉपर्टीज होता है। तो हम इसमें केमिकल प्रॉपर्टीज को बच्चे दो तरह से स्टडी करते हैं। एक हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है और दूसरा स्टडी करेंगे nucleophilic addition followed by loss of water होता है। तो अभी आप इसको समझो अच्छे से। तो देखो न्यूक्लियोफाइल का मतलब सिंपली बच्चे होता है जो इलेक्ट्रॉन रिच वाले होते हैं, जो अमीर लोग होते हैं, जो पैसे वाले लोग होते हैं, तो ऐसे वाले को न्यूक्लियोफाइल कहा जाता है। जिसके ऊपर नेगेटिवली चार्ज आ जाए, जिसके ऊपर लोन पेयर होगा, तो ऐसे वाले को न्यूक्लियोफाइल बोला जाता है। और बेटा जो प्लस वाले होते हैं ऐसे वाले को इलेक्ट्रोफाइल बोला जाता है। यहां तक क्लियर हो गया। आइए आगे बढ़ते हैं, इसमें जरा समझते हैं। <clears throat> अब जरा देखो, तो देखो इसमें रिएक्शन कैसे टेक प्लेस होगा बच्चे। यहाँ पर ये एल्डिहाइड है, आर सी एच ओ है, तो देखो मैंने इस बार ऐसे लेटा के लिखा है ताकि मेरे को सिंपली जोड़ने में आसानी हो। देखो यहाँ पर अब बेटा देखो सिंपली हम रिएक्शन कराते हैं HCN के साथ कराते हैं। तो हाइड्रोजन पे जब बॉन्ड को तोड़ोगे तो हाइड्रोजन पे प्लस आएगा और साइनाइड पे माइनस आएगा। ऐसे मैकेनिज्म को थोड़ा फील करते चलोगे तो रिएक्शन को लर्न करना ईजीएस्ट रहता है। अब देखो सिंपली बेटा क्या करेगा, ये साइनाइड जो है कहाँ अटैक करेगा, जहां पर प्लस दिखेगा। तो साइनाइड इस केस में क्या बिहेव कर रहा है, दैट इज न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है। अब H कहाँ जुड़ जाएगा, O के पास जुड़ जाएगा। तो देखो यहाँ पर क्या हो गया, आर सी एन हो गया और ये OH हो गया, दैट इज H हो गया। बेटा इसको बोलते हैं साइनोहाइड्रीन। क्या बोलते हैं, पूरा नाम लिखोगे that is aldehyde cyanohydrin. <coughs> Aldehyde cyanohydrin बोला जाएगा, क्योंकि इसके साथ सी एन चिपक गया ना तो नाम क्या आ गया, साइनोहाइड्रीन। ऐसे ही देखो ग्लूकोज में भी पढ़ाया जाता है, जब ग्लूकोज का रिएक्शन होता है एस सी एन के साथ तो नाम आता है ग्लूकोज साइनोहाइड्रीन नाम आता है। ऐसे देखो कीटोन के साथ कराओगे तो कीटोन साइनोहाइड्रीन कहलाएगा। ये रिएक्शन न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हुआ, एडिशन मतलब जुड़ना, न्यूक्लियोफाइल क्या हुआ, जाकर के कार्बन पे चिपक गया, तो दैट इज क्या कहलाएगा, सिंपलेस्ट न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कहलाएगा। अगला देखो इसमें ये है रिएक्शन में सोडियम बाइसल्फाइट, इसमें आईटी लैंग्वेज आएगा। जब SO4 होता है बच्चे तो नाम आएगा सोडियम बाई, सोडियम सल्फेट नाम आता है, Na2SO4 का नाम आता है। यहाँ H लग जाने से हाइड्रोजन सल्फाइट या फिर बाइसल्फाइट इसका लैंग्वेज आएगा। नाम लिखते जाना अच्छे से, जो कुछ भी नया दिखे उन सबके नाम अपने तरफ से ऐड करते चलना है। सोडियम बाइसल्फाइट नाम आएगा। तो बेटा इसमें स्पेशली देखो कैसे तोड़ोगे, अब देखो यहाँ बच्चे आप तोड़ोगे कुछ ऐसे देखो बेटा इसमें स्पेशली देखो Na पर प्लस है और SO3H पर माइनस होता है, तो ये स्पेशली कहाँ अटैक करेगा, देखो इसको प्लस है और ये माइनस अच्छे से है। क्लियर हो गया। तो अगर आप ऐसे तोड़ोगे तो SO3H बच्चे अटैक करेगा कार्बन से और Na अटैक करेगा सिंपली O से। फिर बाद में इसमें बच्चे क्या है ना, प्रोटॉन ट्रांसफर होता है, तो SO3Na हो जाता है और ये OH हो जाता है। ये रिएक्शन आफ्टर फिर अगर इसको डाइल्यूट HCl से हीट कर देते हो या सिंपली हीट कर देते हो तो फिर से क्या ना कि एल्डिहाइड और कीटोन रीजनरेट हो जाता है। तो इस रिएक्शन से हम क्या करते हैं, एल्डिहाइड कीटोन को प्यूरिफाई करने में प्यूरिफिकेशन के तौर पे यूज करते हैं। तो आप यहाँ पर एक नोट भी लिख सकते हो कि सोडियम बाइसल्फाइट रिएक्शन जो होते हैं, this reaction is very useful for purification of aldehyde and ketone, क्योंकि ये एनसीईआरटी के बच्चे लाइन है, मेरा लाइन ये नहीं है, दिस इज द एनसीईआरटी का लैंग्वेज ये है। अब बच्चे देखो इसमें क्वेश्चन क्या पूछता है तुम्हारे सीबीएसई एग्जाम में। अब सीबीएसई एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन फेमस है रिएक्टिविटी पूछता है। क्या पूछता है ऐसी रिएक्टिविटी। अब देखो एल्डिहाइड भी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन दे रहा है, कीटोन भी दे रहा है, तो एक क्वेश्चन बनेगा ना कि पहले कौन देगा, एल्डिहाइड देगा कि कीटोन देगा। तो देखो मैंने इसमें लिखा है कि aldehyde is more reactive than ketone हो गया, दो रीजन की वजह से देता है। इसमें दो रीजन से, due to plus I effect, दूसरा है स्टेरिक हिंड्रेंस है, क्योंकि प्लस आई मतलब सिंपली बच्चे क्या होता है, देखो यहाँ पर थोड़ा फील करा देता हूँ।
देखो जो ये अल्काइल ग्रुप्स जो होते हैं ना बच्चे, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं। तो यहाँ पर जब प्लस क्रिएट होगा तो ये अल्काइल क्या करेगा, प्लस वाले को नलीफाई कर देगा, न्यूट्रलाइज कर देगा। तो इसलिए क्या ना इसको प्लस आई इफेक्ट कहा जाता है। प्लस आई का मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स कहलाता है। तो दो रीजन से, अगर प्लस आई नहीं समझ में आता तो देखो इसको स्टेरिक हिंड्रेंस बच्चे कहते हैं। ओके, तो बेटा इसमें देखो दूसरा रीजन ये है स्टेरिक हिंड्रेंस का है। अगर आपको प्लस आई नहीं समझ में आता है तो हिंड्रेंस समझ लो। देखो ये क्या ना छोटे छोटे ग्रुप है, लाइटर ग्रुप है, तो इसमें हिंड्रेंस कम है, इस वजह से एल्डिहाइड क्या होता है, ज्यादा रिएक्टिव होता है। इसमें एक मिथाइल आ गया तो एल्डिहाइड के बाद इसका नंबर आएगा, पहले फॉर्मल्डिहाइड, फिर बेटा आपके पास एसिटल्डिहाइड, फिर एसीटोन आता है। इसका नाम मेथनल है, इसका नाम एथेनल है, इसका नाम प्रोपेनॉन है। तो लैंग्वेज भी जानते चलो, क्योंकि पेपर में प्रश्न क्या ना लैंग्वेज से देता है कि which is more reactive, methanal हो गया, एथेनल हो गया, प्रोपेनॉन हो गया, तो इसलिए सबके आईयूपीएसी भी लिखते चलना बेटा, ठीक है। अब चलते हैं, देखो नेक्स्ट हमारे पास वैरायटी है reaction with ammonia and derivatives of <clears throat> ammonia बच्चे है, ठीक है। तो ये देखो इसमें भी काफी फेमस कैसे याद करना है, जरा इसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। Reaction with ammonia and derivatives of ammonia बेटा है, ठीक है। आप पहले इसका स्क्रीनशॉट यहां तक ले लीजिए अच्छे से। तो बच्चों इसमें रिएक्शन विथ अमोनिया है एंड डेरिवेटिव्स ऑफ अमोनिया है। तो ये सिंपलेस्ट आपको देखो क्या ना इसमें अगर काउंटिंग करोगे तो ये एक है, दो है, तीन है, ये बेटा चार है, ये पांच है, और बेटा आपके पास ये छः है, और ये आपके पास सात है समझो। तो ये सातों लोग मिलके क्या कर रहे थे उस टाइम पे, सिर्फ और सिर्फ पानी निकाल रहे थे। ये उस टाइम पे इनका जो मकसद था, ये रीजेंट बने ऐसे बनाया है ताकि को आपको अच्छे से याद हो सके। ये सिर्फ और सिर्फ रीजेंट क्या है ना, वाटर निकालने का काम करते हैं। सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं, वाटर निकालने का काम करते हैं। अब देखो मैं तुम्हें एक करके रिएक्शन दिखा देता हूँ। जैसे मान लो बेटा तुम्हारे पास सपोज सी एच थ्री है, सी डबल बॉन्ड ओ है, इसको ऐसे लिखो एल्डिहाइड को, सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच। अमोनिया है ना, तो अमोनिया को N S N H two N H ऐसे लिखो ताकि वाटर निकालने में ईजी रहेगा। तो सिंपली बच्चे क्या कर दोगे, अब देखो इसको ऐसे जोड़ दोगे तो सी एच थ्री हो जाएगा, ये C H double bond N H आ जाएगा। तो देखो सिर्फ और सिर्फ इसमें ट्रिक बेटा ये है कि कार्बोनिल का ओ पकड़ो, कार्बोनिल का ओ पकड़ो और अमोनिया के और अमोनिया के जो डेरिवेटिव्स है इनके एच टू को पकड़ो और मिला के क्या करो, वाटर निकाल दो सिंपली। तो तरीका क्या समझ में आया, कार्बोनिल का ओ पकड़ो और अमोनिया और अमोनिया के जितने भी परिवार के लोग हैं इनके एच टू को पकड़ो और वाटर निकाल दो। सिंपल ट्रिक है, क्या करना है, बस सिर्फ वाटर निकालना है। इनका काम धाम कुछ नहीं था, सिर्फ पानी निकाल रहे थे बच्चे।
अब जरा देखो तो मेनली तुम्हें क्या करना है, क्योंकि इतना भी आसान ये सब चीजें नहीं है, क्योंकि मेन आपको ये सब नाम याद रखने हैं। जब तक नाम याद नहीं होगा, स्ट्रक्चर याद नहीं होगा, तो ऑर्गेनिक के क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। वाटर तो समझो क्या कहते हैं, हर छोटा बच्चा भी देखेगा सिंपली क्या कहते हैं, इसका हमें ओ पकड़ना है, इसका एच टू पकड़ना है, तो भी आसानी से चीजें वाटर को रिलीज कर सकता है या रिमूव कर सकता है। लेकिन सबसे बड़ा इसमें केमिस्ट्री ये है कि सबके नाम याद रखने हैं, नाम के साथ साथ स्ट्रक्चर याद रखना है। देखो सिंपली हमारे पास अमोनिया है, एन एच थ्री होता है, तो इसका एच टू पकड़ोगे। देखो यहाँ पर मैंने लिखा है नेम ऑफ रीजेंट, और बच्चे ये हो गया स्ट्रक्चर, और ये हो गया डेरिवेटिव्स ऑफ कार्बोनिल कंपाउंड्स हो गया, मतलब कार्बोनिल का जब रिएक्शन होगा तो कैसे ये प्रोडक्ट दिखते हैं समझो। और यहाँ बेटा सिंपली क्या नहीं, ये सब प्रोडक्ट नेम है, ये सभी मैंने एक टेबल में जैसे एनसीईआरटी में दिया गया है वैसे आप चीजों को फॉलो कर सकते हैं, एनसीईआरटी में जाके विजिट कर सकते हैं। अब देखो अमोनिया है तो इसका एच टू पकड़ोगे, देखो मैंने ये सब एल्डिहाइड और कीटोन को दोनों साथ लिखा है। आर सी ओ, यहाँ पर ओ है तो इसका मैंने ओ निकाल दिया और इसका एच टू निकाल दिया, मिला करके क्या निकाला, पानी निकाल दिया। यहाँ पर एच है तो एल्डिहाइड, आर है तो कीटोन हो गया, तो R C double bond N H हो गया, एच के साथ बेटा एल्डिहाइड होगा, आर के साथ कीटोन होगा। बेटा इसका नाम आता है प्रोडक्ट में आइमीन आता है, क्या नाम आता है प्रोडक्ट नेम, आइमीन आता है। अगला बच्चा देखो अमीन के साथ है, अमीन क्या होता है, आर एन एच टू होता है, तो इसका एच टू पकड़ोगे, कार्बोनिल का ओ पकड़ोगे, तो देखो इसके साथ एन आर चिपक जाएगा, बेटा ये क्या हो जाएगा, R C double bond N और आर हो जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन जो होता है जनरली बेटा, जनरली क्या हमेशा तीन बॉन्ड बनाता है, जब चार बॉन्ड बनाएगा तो उसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाता है। बेटा इसको बोलते हैं सिफ बेस बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, सिफ बेस बोला जाता है, क्योंकि ये सिफ बेस जो है ना कभी-कभी चीजें आपको प्रैक्टिकल में यूज किया जाता है, तो फिलहाल अभी आप इसको अच्छे से लर्न कर लीजिए। प्राइमरी अमीन के साथ जो प्रोडक्ट बनेगा सिर्फ बेस आता है। अगला बच्चे देखो यहाँ पर हाइड्रोक्सिल अमीन है, हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सिल, हाइड्रोक्सिल अमीन बेटा नाम इसका है। तो देखो हाइड्रोक्सिल का मतलब OH हो गया, अमीन का मतलब NH2 हो गया, तो H2 पकड़ोगे, अमोनिया के लोग को क्या पकड़ोगे, H2 और कार्बोनिल पकड़ोगे, मिला के क्या कर दोगे, वाटर निकाल दोगे। बेटा क्या हो गया, R C double bond N O H हो गया, H है तो एल्डिहाइड, आर है तो कीटोन है। इसका नाम बेटा क्या आएगा, ऑक्साइम आएगा। अब देखो सिंपलेस्ट क्या करोगे, हाइड्रोजन है, रिएक्शन का जो रीजेंट है N H two N H two, किसी एक का एच टू पकड़ो और कार्बोनिल का ओ पकड़ो, मिला करके पानी निकाल दो। एच के साथ एल्डिहाइड, आर के साथ कीटोन होता है, तो सिंपली प्रोडक्ट नेम क्या आएगा, हाइड्रोजोन। जो हाइड्रोजन है और उसका जो प्रोडक्ट नेम होगा उसका ओन आएगा, लास्ट में क्या लगा दोगे, ओ एन ई लगा दोगे। अगला देखो बेटा इसमें क्या है, टू फोर डी एन पी, नहीं इसके बाद है फिनाइल हाइड्राजीन है, तो फिनाइल का मतलब बेंजीन जैसा होगा, देखो ये रिंग हो गया, N H N H two हो गया, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर एक बॉन्ड इधर से है, एक बॉन्ड इधर से है, तो नाइट्रोजन ने तीन बॉन्ड बना लिया है। अब यहाँ पर एन एच टू नहीं लगाओगे, क्या करोगे, इसका एच टू पकड़ोगे, देखो वाटर निकाल दोगे, तो बेटा ये सिंपली क्या हो गया, ये तुम्हारा पोर्शन हो गया कार्बोनिल वाला हो गया, और यहाँ पर एन एन एच टू जुड़ जाएगा, एज सिंपलेस्ट हो जाएगा।
नाम क्या हो जाएगा? फिनाइल हाइड्रोजन हो जाएगा। अगला बच्चे देखो क्या है ना, टू फोर डीएनपी है, इसको शॉर्ट में लिखते हैं टू फोर डीएनपी लिखा जाता है, क्योंकि ऐसे ये फेमस रीजेंट है। टू फोर डीएनपी का मतलब ये एल्डिहाइड और कीटोन दोनों देते हैं, ऊपर के सारे रिएक्शन देते हैं एल्डिहाइड कीटोन। तो देखो इसमें क्या हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये फिनाइल हो गया। तो देखो इसको एक ले लोगे, इसको बच्चे दो ले लोगे, ये तीन हो जाएगा, ये चार होगा। तो दो पे नाइट्रो मिल रहा है और चार पे नाइट्रो मिल रहा है, दो और चार पे क्या मिल रहा है बच्चे? नाइट्रो मिल रहा है। सिमिलर है तो क्या लगा दोगे? डाई लगा दोगे। तो दो कॉमा चार डाई नाइट्रो फिनाइल हाइड्राजीन, तो प्रोडक्ट में क्या हो जाएगा? फिनाइल हाइड्राजोन हो जाएगा। अंडरस्टैंड हो गया अच्छे से? तो रिएक्शन देखो क्या करना है, बस इसका H2 पकड़ो, मिला करके पानी निकाल दोगे, सिंपल बच्चे यहाँ पर जोड़ दोगे तो ये आपका काम समाप्त हो जाएगा। तो बस इसका नाम लिख लेना, टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजोन हो जाएगा। अगला बच्चे देखो सेमी कार्बाजाइड है, ये सबसे ज्यादा पेपर में पूछा जाता है बेटा, इसको इंपॉर्टेंट बना लो, सबसे ज्यादा रिएक्शन इसी का पूछा जाता है सीबीसी में। तो सेमी कार्बाजाइड बेटा जैसे यूरिया होता है, देखो यूरिया बेटा मेरे पास क्या होता है, थोड़ा फील ले लो, NH2 होता है, CO होता है, NH2 होता है। इसमें एक और NH को इंसर्ट कर दो, एक और यहाँ पर NH इंसर्ट कर दोगे तो सेमी कार्बाजाइड हो जाएगा। अब अगला देखो, तो सिंपली क्या करोगे, देखो इसमें दो साइड मान लो, that is A and B, A से निकलेगा कि बी से H2 निकलेगा, क्योंकि यहाँ भी H2 है, यहाँ भी H2 है। तो अब क्या करोगे बेटा, यहाँ का ए वाले से H2 निकलेगा। जानते हो क्यों? क्योंकि इस वाले के पास लोन पेयर है, तो ये लोन पेयर क्या करेगा, कॉन्जुगेशन करेगा डबल बॉन्ड के साथ, तो इसलिए ये हाइड्रोजन रिलीज नहीं कर सकता है। कहां से रिलीज करेगा? H2 वाले से करेगा। यहां तक क्लियर हो गया। तो इस वाले का H2 निकालोगे तो देखो ये N हो गया, NH हो गया, CO NH2 हो गया। इसका बेटा प्रोडक्ट नेम क्या आएगा? सेमी कार्बाजोन आएगा। क्या आएगा जी? सेमी कार्बाजोन आएगा। अगला बेटा देखो ये सातों रिएक्शन अगर क्लियर हो गए, इन सातों से क्या करना था, बस वाटर को रिलीज करना था। अगला बच्चे देखो दो रिएक्शन हमारे पास, नेम रिएक्शन काफी फेमस है, हेडिंग इसका ये है reduction of carbonyl compound, reduction of carbonyl compound, यानी कार्बोनिल पे सिंपली क्या करना है, यानी O को हटाना है, H को चिपकाना है। तो इसमें दो नेम रिएक्शन बड़े फेमस है, एक का नाम क्लेमेंसन है, दूसरे का नाम वोल्फ किश्नर है। तो क्लेमेंसन और वोल्फ किश्नर से क्या बनता है, एल्केन बनता है। बस आपको रीजेंट याद कर लेना है, तो चाहे एल्डिहाइड हो चाहे कीटोन हो, क्लेमेंसन और वोल्फ किश्नर से क्या बनता है बच्चे, एल्केन बनता है। अब स्पेशली देखो अमलगम जिंक है, क्या है इसका नाम, अमलगम जिंक है। अमलगम जिंक स्पेशली चार हाइड्रोजन का सप्लायर होता है, तो दो हाइड्रोजन से एक पानी निकल जाएगा और बच्चे यहाँ पर क्या बन जाएगा, एल्केन बन जाएगा। ऐसे ही कीटोन का भी है, तो मैंने यहाँ पर कीटोन का भी करा दिया है, उसको भी आप कर लीजिए। अगला बच्चे वोल्फ किश्नर है, तो वोल्फ किश्नर में स्पेशली क्या हो जाएगा, N H two N H two hydrazine होता है, तो स्पेशली क्या कर जाएगा, ये भी एल्केन बना देगा। बस आपको रीजेंट याद रखना है, नेम रिएक्शन को याद रखना है बच्चे। अब बच्चा रिडक्शन के बाद स्पेशली अगर आप देखोगे तो ऑक्सीडेशन आता है। अगला बच्चे देखोगे तो क्या आएगा, ऑक्सीडेशन आएगा। तो ऑक्सीडेशन में हमारे पास दो बड़े फेमस हैं, एक का नाम टॉलेंस है और एक का नाम बच्चे फेलिंग्स है। तो बच्चे स्पेशली क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन में हमारे पास सबसे पहले टॉलेंस आएगा और दूसरे वाले में क्या आएगा जी, फेलिंग्स टेस्ट आएगा। तो देखो टॉलेंस टेस्ट और फेलिंग टेस्ट ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है और ये एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर देगा, कार्बोक्सिलेट में कर देगा। तो मेन तुमको क्या इसमें फंडा याद रखना है, टॉलेंस टेस्ट, यानी टॉलेंस रीजेंट क्या होता है ये आपको एक नंबर में पूछ लेता है। तो देखो इसमें क्या होता है, एजी अमोनिया ट्वाइस होता है बच्चे, क्या होता है जी इसमें, तो बेटा इसमें मेन क्या है ना, आपको देखो क्या याद रखना है, सिल्वर अमोनिया ट्वाइस और इसके ऊपर प्लस चार्ज है और ये रिएक्शन बेसिक मीडियम में कराया जाता है। तो ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, मतलब सिंपली क्या ना कि देखो ऑक्सीडाइजिंग जहां भी टर्म आ जाएगा उसका एक ही फंडा है, कार्बोक्सिलिक तक लेके जाना है। अब देखो रिएक्शन में बेसिक मीडियम हमने यूज किया है तो हम यहाँ पर H नहीं लगाएंगे, क्योंकि बेस क्या करता है, H को अपनी ओर खींच लेता है, तो जनरली पानी निकल जाएगा। अब यहाँ पर सिंपली आर सी एच ओ है, इसको ऑक्सलेट में कन्वर्ट कर देगा, दैट इज कार्बोक्सिलेट में कन्वर्ट कर देगा, नॉट ऑक्सलेट, कार्बोक्सिलेट में कन्वर्ट कर देगा। अब देखो यहाँ बेटा क्या बना, सिल्वर का मिरर बनता है, यानी टेस्ट ट्यूब के चारों अगर एक्सपेरिमेंट अगर आप ये होगे तो टेस्ट ट्यूब के चारों ओर क्या ना सिल्वर जैसा कोट, सिल्वर जैसा क्या ना कि मिरर बन जाता है। तो इससे ये इंडिकेट होता है, देखो ये एल्डिहाइड रिएक्शन देते हैं, कीटोन रिएक्शन नहीं देते हैं। देखो मैंने इसमें लिखा है all aldehyde gives this test, यानी जितने भी एल्डिहाइड होते हैं दैट इज फॉर्मल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड, चाहे आपके पास एरोमेटिक हो, तो इसमें आप एलिफैटिक प्लस एरोमेटिक दोनों ही लिख सकते हो, दोनों ही रिएक्शन बेटा ये देते हैं, ठीक है। अगला बच्चे देखो फेलिंग टेस्ट है, तो फेलिंग्स में क्या ना ओनली एलिफैटिक देता है, ये एरोमेटिक नहीं देता है, तो पॉइंट टू बी नोटेड, क्योंकि इसमें एरोमेटिक का एल्डिहाइड बेटा फेलिंग टेस्ट नहीं देता है, इस चीज का ध्यान रखे रहना। इसमें जो ऑब्जर्वेशन आता है यानी कि सी यू टू यानी क्यू, ये आपके पास है सी यू टू ओ है जिसका रेडिश ब्राउन पीपीटी आता है, क्यूप्रिक ऑक्साइड बच्चे इसका नाम आएगा, ठीक है। तो ये reddish brown PPT, reddish brown PPT observation आपको मिलेगा। तो मैंने आपको इसमें कलर या ऑब्जर्वेशन, जैसे टॉलेंस में आपका सिल्वर मिरर बनता है और इसमें रेडिश ब्राउन का पीपीटी मिलता है, तो ये आपको ध्यान देना है, ये भी आपका एलिफैटिक देता है। इसमें हम लोग Fehling's A and Fehling's B बनाते हैं। फेलिंग्स ए में कॉपर सल्फेट होता है एंड फेलिंग्स बी में बेटा रोसल सॉल्ट होता है। क्या होता है, रोसल सॉल्ट या फिर सोडियम या पोटेशियम का टार्ट्रेट होता है, उसी को रोसल सॉल्ट बोला जाता है। उन दोनों को जब आपस में इंटरमिक्स करते हैं तो कॉपर टू प्लस का कॉम्प्लेक्स बनता है जो कि एल्डिहाइड से रिएक्ट करता है, तो ये इसको कार्बोक्सिलेट में कन्वर्ट कर देता है और हमें रेडिश ब्राउन का पीपीटी मिलता है, जिससे कंफर्म करता है एल्डिहाइड का प्रेजेंस है, और ये रिएक्शन कीटोन बेटा नहीं देता है। अगला देखो इसमें आखिरी है आइडोफॉर्म टेस्ट है। तो आइडोफॉर्म टेस्ट बेटा सिंपली कौन देते हैं, जो आपके पास मिथाइल और कीटोन होते हैं, यानी ये रिएक्शन एल्डिहाइड भी दे सकते हैं बेटा और ये रिएक्शन कीटोन भी दे सकते हैं। ओके, तो बेटा इसमें ये मिथाइल कीटोन देता है तो ये एल्डिहाइड भी दे सकता है, कीटोन भी दे सकता है। तो जो भी आपके पास ये C H three C O portion दिख रहा है, ये कहाँ कन्वर्ट हो जाएगा? सी एच आई थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा। एक बार कीटोन को देख लो बेटा, ये कहाँ कन्वर्ट कर देगा इसको? सी एच आई थ्री में, जिसका येलो पीपीटी मिलता है, जिससे क्या कंफर्म होता है? मिथाइल कीटोन, यानी ये रिएक्शन एल्डिहाइड भी दे सकते हैं, कीटोन भी दे सकते हैं। बेटा बस आज के लिए इतना ही करते हैं। आने वाला जो एल्डोल कंडेंसेशन कैनिजारो है, कार्बोक्सिलिक है, उनको हम एक वन शॉट में कर दूंगा। तब तक के लिए आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। Okay, thank you.